कि नमस्कार मेरा नाम अरुन कुमार है मैं एक फ्रीलांस साबर सेक्योरिटी प्रैक्टिशनर हूं और मैं आपके साथ आप प्जीटींस प्रोग्रामें जुढा हों से अए हम साइबर क्राइम के बारे में परेंगे इस प्रोग्राम में और आज के लेक्चर में हमारे लइनिंग अब्जेटिव ये होगे पहला होगा हम जानेंगे की cyber crime की definition क्या होते है। हम cyber crime को classify करेंगे, समझेंगे की organizational structure में cyber crime की hierarchy क्या होते, हम cyber crime करने के reasons को समझेंगे, इनके पीचे जो मकसद है या कुछ कारण जिनके बशिक cyber crime होता है, वह हम देखने हैं, अलग अलग तहां के malwares, malicious software जोने भी कहते हैं, हम उनके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, तो हम उनको भी एक पार समझें, किस तरह के malwares फोते हैं, तब चेपहले, cybercrime की जो book definition है, उनने आपको बता दूँ, it is an unlawful activity in which computer or computing devices such as smartphones, tablets, personal digital assistants, etc. which are standalone or a part of a network, are used as a tool or and target of criminal activity. मतलब कि या तो वो खुद target हो सकते हैं, या वो पार्ट हो सकता है, adversary का पार्ट भी हो सकता है, आगे चलते हैं, it is often committed by the people of destructive and criminal mindset, either for revenge, greed और adventure, तो अगर classify किया जाए, cybercrime को, तो दो तरह से classify किया जाता है, एक कहते हैं कि insider attack होता है, कोई अंदर से ही आपको attack करें, और एक जो दूसरा है वो है external attack, तो बाहर से entity आपको attack करें, on the basis of maturity attacks के maturity के basis पर अगर हम इसको model करना चाहें, तो एक unstructured attack हुआ, एक structured attack हुआ, unstructured attack जिसमें कोई specified या defined तरीका नहीं है, कुछ नए नौसीखिया, hackers को कुछ tools मिले हैं, वो उन्हें try करना चाहते हैं, और उसके बाद उनका कोई आगे मकसद नहीं है, तो वो unstructured की category में आ जाएगा, Structured attack आम तोर पर काफी बड़े जो cyber groups होते हैं, वो मिलकर एक company या एक individual के against करते हैं, जरूरी नहीं कि पूरे structure में जो cyber group हैं हमेशा जुड़ा रहे, वो अलग-अलग अपने अपने रोजमदा के कामों में भी व्यस्त हो सकते हैं, बट किसी एक cybercrime के लिए quickly जुड़कर इसको achieve कर सकते हैं, इनके पीछे cybercrime commit करने के पीछे क्या reasons हो सकते हैं, वो है money, सबसे पहला reason, money is one, number two reason, revenge, किसी से बदला, किसी इंसान से बदला, किसी company से बदला, fun, मौज के लिए, खुशी के लिए, यह देखा, मैंने उस website को down कर दिया, और कोई नहीं कर पाया, यह स्रुफ fun हुआ, recognition कि आज तक वो website, वो system, वो computer, वो business organization, down नहीं हुआ, मैंने किया है, I am capable, यह recognition वाली बाते हुए, anonymity एक ऐसा reason है, जो एक सीधे साधे बंदे, या common man को भी कुछ crime करने में, provoke कर सकता है, अगर आपको मालूम चले कि पता ही नहीं चलेगा कि किसने crime किया है, तो innocent people of good nature can also commit crime in the name of anonymity, अगला reason, cyber espionage, यह दो states के भी इसमें हो सकता है, दो companies के भी इसमें हो सकता है, दो individuals के भी इसमें हो सकता है, यह एक reason है, जो cyber crime को करने के पीछे होता है, आए देखते हैं कि malware कितने type के होता है, malware का शब्द जो है, वो कहां से आया, वो आया malicious software से, malicious माने of wrong intent, इसका intention जलत हो, तो उससे malware बन जा, पहला malware का उधारन जो है, वो है adware, तो आप website पर जाते हैं, तो आप तो भले ही amazon.com पर जा रहे हैं, आप तो भले ही flip card पर जा रहे हैं, suddenly कई सारे pop-ups, individual windows आ जाते हैं, और आपको उन websites पर redirect किया जाता है, आपका homepage बतल दिया जाता है, तो यह adware है, इसको advertising ware भी कहते हैं, तो advertisement के बहाने से, यह उद्देश्य से, यह adware आपके computer में install होता है, और आपके intended website पर जाने से पहले, आपको यह अपनी website पर ले जाता है, अब इसके पीछे पैसा कौन देता है, यह कैसे बनते हैं, उनको अगर हम समझने कोशिश करें, तो यह उन companies की द्वारा funded होता है, जो की अपनी ad customer तक पहुंचाना जाता है, दूसरा हुआ, spyware, जो आपकी activity, जो आपकी online activity, आपकी hobbies, interests, हो सकता है, आपके key logs, आपके type किये हुए words, computer से catch करके, अपने servers को पीछे भेजता रहें, अगर आप internet पे connect हैं, तो spyware दूसरा टाइप हुआ, तीसरा टाइप हुआ, ब जिसमें आपका browser जो है, उसको hijack कर लिया जाता है, आपके page visits, आपके key logs, आपके website information, critical information, तो login किया जाता है, और अपने servers पर, जब भी आप internet से connected होते हैं, बेजा जाता है, साथा हुआ, जो काफी famous है, काफी लोग इन सब को एक तरह से virus के नाम से categorize करते हैं, बट virus और adware और spyware में फर्क होता है, तो virus एक अलग malware हुआ, virus तब तक activate नहीं होता, जब तक user, उस computer, उस smartphone को use करने वाला user उसे activate नहीं, अगला एक malware है, वो है worms, Worms का नाम Worms इसने पड़ा, क्योंकि यह अपने आप replicate हो जाता है, यह 1-2, 2-4, 2-4, 6-8, 32-16, किसी भी तरह से बढ़ सकते हैं, जो भी coded होगा, और इन में एक capability होती है, कि यह network पे spread हो जाते हैं, आप network, जिस भी network से connected होंगे, इंटरनेट हो, आप का local land हो, यह तहीं Wi-Fi में आप connected हों, तो एक machine से, एक smartphone, एक device से, दूसरी website, device तक यह पहुंचाते हैं, अगला हुआ, Trojan Horse, तो Trojan Horse, सबसे पहले मैं बताना चाहूँ, कि Trojan Horse नाम कहां से आया, तो Greece में एक city थी, city of Troy, अगर आप में से कई लोगों ने मुझे देखी वो Troy, तो आप ज्यादा relate कर पाएंगे, तो Greece की वो city, city of Troy बहुत ही संपन्य थी, लोग बहुत खुश थे उसके अंदर, और दूसरी cities उसको conquer करना चाहती थी, बहुतों ने कोशिश की, सब तरहा के तरीके अपनाएं, city of Troy को भेव नहीं पाएंगे, तो Trojan Horse कैसे आया, इससे कैसे जुड़ा हुआ है, तो एक दूसरे city के महराज में, Troy को एक बहुत ही बड़ा लकडी का घुरा मेंट दिया, तो वो घुड़ा काफी बड़ा था, city के, city of Troy के जो boundary wall थी, बड़े-बड़े gate थे, उस size का था, तो उसके लिए सबसे बड़ा gate, city of Troy का खुला गया, उस घुड़े को अंदर भेजा गया, और जैसे ही वो घुड़ा अंदर पहुचा, उसके अंदर से तमाम सैनिक तूसरी city के बहार निकले और city of Troy पर धावाब होती है, तो उसी तरह से आप तोजन होर्स कैसे इंस्टॉल करते हैं, क्योंकि वो एक legitimate, एक सही दिखने वाले software के अंदर बंधा होता है, तो जैसे ही आप install करते हैं, आप double click करते हैं उस software को तो वो activate हो जाता है, जरूर नहीं activate हो तो आपको पता चले, कई बार ये सिर्फ remote access देने के लिए होता है, कई बार ये सिर्फ sleeping cell के हिसाब चे काम करता है और आपके key logs अपने server पर भेज़ देता है, ये कई बास सिर्फ और सिर्फ denial of service में काम आता है, आप denial of service में एक contributor के रूप में और कई बातों में सिर्फ बाकी Trojan डाउनलोड करने का काम करता है, तो ये हुआ malware, latest type के जो software's वो आचकल मार्केट में जिनका नाम काफी popular है, वो ह scareware, डरा के आपसे, डराने type के software's, आपसे डरा के कुछ extract करने के लिए जो software's दोते हैं, दूसरा नाम इनका ransomware भी है, आपसे कुछ पैसा extract करने के लिए, तो recent example जो मैं दूँ आपको, वो है WannaCry, WannaCrypt, Petya, और NotPetya, ये कुछ नाम है, Bad Rabbit, CryptoLocker, तो क्या होता है कि आप एक legitimate software, डावलोड करते हैं, उसके अंदर हो सकता है कि, frozen horse हो, virus हो, worm हो, और आपकी important files को, over time, encrypt करके, lock कर दिया जाता है, और आपके desktop पे message आता है, कि आपको, कि इतना पैसा, इस account में, transfer करना है, हम आपकी files को, decrypt करके, आपको दे जाता है, कि पैसा cash भी हो सकता है, electronic भी हो सकता है, bitcoin के रूप में हो सकता है, bitcoin आज करका भी popular है, तो यह हुए ransomware के types, यह कुछ ransomware के, famous ransomware के, मैंने आपको नाम भी बताए, अभी देखेंगे, कि हमने इस lecture में, क्या समझा, हमने इस सम्झा है, कि cybercrime, the term, the term cybercrime is used to describe an unlawful activity, in which computer or computing devices, such as smartphones, tablets, personal digital assistants, which are stand-alone, और a part of a network, are used as a tool, network, to attack the target machine, तो आप एक computer या computing device, खुद उस attack को करने के part भी हो सकते हैं, और उस attack के victim भी हो सकते हैं, हमने यह समझा है, कि cybercrime का, जो intent है, जो उसकी position है, वो internal भी हो सकती है, और और external भी हो सकते हैं, वो आपके organization का part भी हो सकता है, और वो organization से बाहर भी हो सकता है, कोई ऐसा employee, जो की disgruntled हो, कुछी हो, गलत तरीके से निकाला गया हो, परिशान हो, वो बाहर जाकर आपकी आपके against या आपकी complete against, कोई cybercrime करें, या कोई internal employee, जो परिशान हो, मगर निकाला ना गया हो, वो ऐसा crime करें की, कोशिश करें, और हमने यह समझा कि, an attack to the network or the computer system by some person with authorized system access is known as insider attack, यह हमने आपको बताया, structure attack के बारे में बताया, तो they are performed by highly skilled people and experienced people, तो यह क्यों कर रहे हैं attack, इनको बहुत clear होता है, और जब यह attacker is either hired by an insider or an external entity to the organization which is known as external attack, जातो कोई inside में बाहर से कोई hacker को हार करें, तो cybercrime करें, या कोई बाहर के entity, किसी organization को attack करें, तो वो external attack को हो, कुछ cyber criminals ऐसे भी हैं, जो on-demand service provide करते हैं, आपकों से कहिए, कि मुझे मेरा motive, मेरा objective यह है, तो they will do that, they are always in the wrong sense, जो इनकी जो intention है वो गलत होती, हमने malware के बार में पढ़ा, हमने देखा कि malware सब कहां से आया, it is part of malicious software, malicious software से बना, and designed to access, तो लेने के लिए, या installed होने के लिए, किसी computer में, without the consent of the user, spyware क्या होता है, हमने ये समझा कि spyware, is a special type of virus, या आपके लिए, is a special type of malware, which is installed in a target computer, with or without the user's permission, and is designed to steal sensitive information from the target machine, आपकी machine से वो, बहुत ही sensitive information स्टील करने के लिए, use कह जाता है, तो आपके लिए sensitive information क्या हूँ, आपका payment system, आपके आधार card के details, कुछ ऐसी information, जो सरिफ आप अपने पास अपने computer में रखना चाहते हैं, तो हमने ये सब समझा, thank you so much, अगले lecture में हम cybercrime के kinds के बाहर में पाता करें, kinds of cybercrime is there in the society, we will see that, thank you. we QUESTION कुछ कुछ कुछ